नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। आज हम करेंगे संज्ञा। ये व्याकरण के अंतर्गत ही बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है आज का हमारा। तो आइए देखते हैं। देखिए, सबसे पहले बात करें संज्ञा शब्द कहाँ से आया या संज्ञा जो शब्द है वो कैसे बना है। देखिए, संज्ञा शब्द की व्युत्पत्ति की अगर बात करें तो ये सम घन ज्ञा के योग से बना है। यहाँ पर जो सम है इसका अर्थ क्या है? पूर्ण। और ज्ञा का अर्थ क्या है? ज्ञान। तो यहाँ संज्ञा का शाब्दिक अर्थ क्या है? पूर्ण ज्ञान। तो ये कौन सा अर्थ है? व्युत्पत्ति के दृष्टिकोण से या इसका व्युत्पत्तिक जो अर्थ है वो क्या है? पूर्ण ज्ञान। अब संज्ञा का व्याकरणिक अगर अर्थ देखें, यानी व्याकरण में संज्ञा का क्या अर्थ है, तो वो क्या है? नाम है। हमेशा हम इसकी परिभाषा भी इसी तरह से देखते हैं कि व्यक्ति, वस्तु, स्थान के नाम को हम क्या कहते हैं? संज्ञा कहते हैं। तो संज्ञा का व्याकरणिक अर्थ क्या है? जब हम किसी के नाम के बारे में जानकारी लेते हैं या जानते हैं तो वो क्या है? संज्ञा है। अब अगर हम इसकी परिभाषा की बात करें तो किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान आदि के नाम को हम क्या कहते हैं? संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के भेद की अगर बात करें तो ये कितने हैं? तीन हैं। व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा और भाववाचक संज्ञा। यहाँ पर जातिवाचक संज्ञा के भी दो भेद हैं। कौन कौन सा है? द्रव्यवाचक संज्ञा और दूसरा कौन सा है? समूहवाचक संज्ञा। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि संज्ञा के मुख्य रूप से कितने भेद हैं, तो संज्ञा के तीन भेद हैं। जातिवाचक संज्ञा के कितने भेद हैं, तो जातिवाचक संज्ञा के दो भेद हैं। ये बात आपको यहाँ ध्यान रखनी है। अब सबसे पहले देखते हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या है। देखिए, जिन शब्दों से किसी विशेष व्यक्ति, स्थान अथवा वस्तु के नाम का बोध हो उसे क्या कहते हैं? व्यक्तिवाचक संज्ञा कहा जाता है। जैसे जयपुर, देखिए अपने आप में विशेष है जयपुर। जयपुर का नाम या पढ़ते ही सुनते ही हमारे दिमाग में कौन सी पिक्चर आती है? जयपुर अपने आप आ जाता है। ऐसे ही दिल्ली, भारत, रामायण जो पुस्तक है, अमेरिका देश है, राम व्यक्ति विशेष है, श्याम व्यक्ति विशेष है, अफ्रीका ये देश है और विशेष है। तो यहाँ पर इन सब के बारे में अगर देखें तो ये सब अपनी अलग विशेषता रखते हैं, सबकी अपनी अलग पहचान है। और हमें यहाँ शब्दों से किसी विशेष व्यक्ति जैसे राम और श्याम है, स्थान जैसे जयपुर है, दिल्ली है, अफ्रीका है, अमेरिका है, और वस्तु जैसे कि रामायण है। तो इनका हमें यहाँ पर बोध हो रहा है। तो ये कौन सी संज्ञा हुई? व्यक्तिवाचक संज्ञा हुई। यहाँ पर कुछ उदाहरण भी मैंने दिए हैं, जैसे गीता, कुरान व गुरु गुरु ग्रंथ साहिब भारतीयों के पवित्र ग्रंथ है। देखिए नाम दे रखे हैं और ये तीनों ही पुस्तकों के जो नाम है ये अपने आप में विशेष है। तो ये क्या है? ये वस्तुएं हैं, वस्तुएं यानी पुस्तक है और ये अपने आप में विशेष हैं। उसके बाद गोदान, ये भी क्या है? पुस्तक का नाम है, यानी ये वस्तु है। मुंशी प्रेमचंद के द्वारा रचित एक प्रसिद्ध उपन्यास है, लेकिन केवल वस्तु मात्र नहीं है, वस्तु विशेष है, क्योंकि गोदान एक उपन्यास है जो मुंशी प्रेमचंद का बहुत ही चर्चित उपन्यास है। तो गोदान का नाम आते ही हमारे दिमाग में इसकी घटनाएं, इसके पात्र और मुंशी प्रेमचंद ध्यान में आते हैं। तो ये अपने आप में विशेष है। तो ये क्या है? गोदान यहाँ पर व्यक्तिवाचक संज्ञा है। इसी तरह से हम बात करेंगे दूसरी संज्ञा कौन सी है? जातिवाचक संज्ञा। देखिए जातिवाचक संज्ञा में देखें तो जिस शब्द से किसी प्राणी या वस्तु की समस्त जाति का बोध होता है उन शब्दों को हम क्या कहते हैं? जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। या इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं कि वे शब्द जो किसी संपूर्ण वर्ग या समुदाय का बोध कराते हैं उनमें क्या होता है? जातिवाचक संज्ञा होती है। यानी उनमें कौन सी संज्ञा होती है? जातिवाचक संज्ञा होती है। किसमें? जो किसी संपूर्ण वर्ग का या समुदाय का बोध कराएं ऐसे शब्दों में, जैसे पशु। देखिए पशु तो कोई भी हो सकता है, हाथी, घोड़ा, बैल, लेकिन पशु ये जातिवाचक संज्ञा है। पक्षी सभी जो आसमान में उड़ते हैं वो पक्षी हैं। अनाज जो बोया जाता है, काटा जाता है। फल सभी प्रकार के, आम, केला, सेब, लेकिन वो फल हैं यानी एक जाति विशेष है। विचारधारा, विचारधारा जैसे मार्क्सवादी विचार है, साम्यवादी विचारधारा है, गांधीवादी विचारधारा है, या पदार्थ आदि के नाम। जैसे पदार्थ क्या है? तरल है, द्रव है, जैसे तेल है, सोना है, लोहा है, मिट्टी है, वो क्या है? पदार्थ है। तो उदाहरण में अगर देखें पशु में जैसे घोड़ा है, फूल भी इसी प्रकार से फूल अपने आप में फूल भी क्या है? जातिवाचक संज्ञा है। लेकिन फूल किसका है? वो गुलाब का है या वो गेंदे का है, वो कमल का फूल है, ये उसकी फूल का मतलब जाति है उसकी। लेकिन अगर उसका हम वर्गीकरण कर रहे हैं और वर्गीकरण किया जा सकता है तो वहाँ पर वो क्या है? जातिवाचक संज्ञा है। मनुष्य, वृक्ष आदि, ये वो उदाहरण है जो किसमें आते हैं? जाति विषय। देखिए घोड़ा यहाँ डाला है तो घोड़ा कौन सा घोड़ा है, कौन से देश का घोड़ा है, किस नस्ल का घोड़ा है, घोड़े का रंग कैसा है, घोड़े का कद काठी कैसा है। तो ये घोड़े, घोड़ा एक जाति का सूचक है, लेकिन अगर उसके साथ कुछ विशेषता जुड़ेगी तब वो व्यक्तिवाचक बन जाएगा, यानी विशेष हो जाएगा। जैसे महाराणा प्रताप का घोड़ा, तो यहाँ पर घोड़ा किससे जुड़ गया? महाराणा प्रताप से जुड़ गया, एक विशेष पहचान उसको मिली। लेकिन यहाँ पर हम जाति की बात कर रहे हैं, तो इसकी पहचान कैसे करी जाए? इन शब्दों का वर्गीकरण किया जा सकता है। वर्गीकरण कैसे? जैसे मैंने बताया कि फूल कौन सा है, लाल है या पीला फूल है, गेंदे का फूल है, गुलाब का फूल है, हम इसको बांट सकते हैं, इसके, इसकी विशेषताएं ढूंढ सकते हैं, उसकी अलग पहचान ढूंढ सकते हैं, यानी उसका वर्गीकरण कर सकते हैं। तो ये कौन सी संज्ञा होगी? ऐसे शब्दों में जातिवाचक संज्ञा होगी। जातिवाचक संज्ञा के भेद, जैसे कि हमने बात करी थी, कितने भेद होते हैं? दो भेद होते हैं, जिसमें पहला कौन सा है? द्रव्यवाचक संज्ञा। जिस संज्ञा शब्द से किसी पदार्थ अथवा द्रव्य का बोध होता है वो क्या है? द्रव्यवाचक, या इसे पदार्थवाचक संज्ञा भी कहते हैं। या इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, वे वस्तुएं जिनका आकार होता है, जिन्हें इंद्रियों के माध्यम से पहचाना जा सकता है, उनके नाम में द्रव्यवाचक या पदार्थवाचक संज्ञा होती है। जैसे देखिए मिट्टी, मिट्टी को हम हाथ से छू सकते हैं, वो गीली है, सूखी है, उसे अनुभव कर सकते हैं। घी, तेल, कपड़ा, सोना, लोहा, ये वो पदार्थ हैं जिनको इंद्रियों के माध्यम से हम अनुभव कर सकते हैं। इंद्रियां जैसे आंखों से देख सकते हैं, हाथ से स्पर्श कर सकते हैं, नाक से इनकी सुगंध ले सकते हैं, तो हमारी जो त्वचा है उससे हम इनको अनुभव कर सकते हैं। ये कठोर है या ये नरम है, उस चीज़ का हम अनुभव कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसके कुछ उदाहरण हैं, जैसे मिट्टी में सभी प्रकार की फसलें होती हैं। यहाँ थोड़ी टाइपिंग मिस्टेक है, फसलें आएगा, ये फसलें होती हैं। तो मिट्टी, मिट्टी यहाँ पर क्या है? मिट्टी द्रव्यवाचक संज्ञा है। कोयला औद्योगिक क्रांति का आधार था, तो यहाँ पर जो कोयला है ये द्रव्य है, पदार्थ है ये। सुनार सोने के आभूषण बनाता है, सोने के आभूषण यानी सोना क्या है यहाँ पर? पदार्थ है। तो ऐसे शब्दों को हम किस आ, किस नाम से जानते हैं? द्रव्यवाचक या पदार्थवाचक संज्ञा कहलाते हैं। अब अगर आगे हम देखें समुदायवाचक संज्ञा, ये किसका भेद है? जातिवाचक संज्ञा का ही दूसरा भेद क्या है? समुदायवाचक संज्ञा।
जिस संज्ञा शब्द से किसी समूह या समुदाय का बोध होता है, उसे समूहवाचक संज्ञा या समुदायवाचक संज्ञा कहा जाता है। जैसे पुलिस, देखिए पुलिस अपने आप में एक ग्रुप है, एक समूह है। सेना, संघ, जुलूस, कक्षा, झुंड, ये सब क्या है अपने आप में समुदाय है, एक समूह है। जैसे कक्षा, एक कक्षा में दस दस से अधिक पचास बच्चे भी हो सकते हैं, सौ बच्चे भी एक कक्षा के हो सकते हैं, यानी वो एक ग्रुप है, एक समूह है, समुदाय है। एक झुंड, मान लीजिए औरतों का एक झुंड जा रहा है, तो वो गिनती नहीं है उसकी, वो झुंड है, अपने आप में एक समूह है। तो यहाँ पर कुछ उदाहरण जैसे बुरे समय में मेरे सारे मित्र, तो मित्र क्या है, सारे मित्र हैं ये मित्र कोई एक मित्र विशेष नहीं है, मेरे साथ खड़े थे। ये क्या है, समुदायवाचक या समूहवाचक संज्ञा है। मेरी कक्षा में पचास बच्चे हैं, तो यहाँ जो कक्षा है ये क्या है, समूह या समुदायवाचक संज्ञा है। सेना की टुकड़ी परेड कर रही है, अब सेना की टुकड़ी में कितने सैनिक हैं वो यहाँ नहीं, लेकिन वो टुकड़ी है यानी समूह है। फूलों का गुच्छा बहुत सुंदर है, गुच्छा, देखिए गुच्छा, गुच्छे में कितने भी फूल हो सकते हैं, यानी वो समूह में है। तो ये कौन सी संज्ञा है, समुदायवाचक या समूहवाचक संज्ञा। अब तीसरा भेद संज्ञा का कौन सा है, वो है भाववाचक संज्ञा। देखिए जिस संज्ञा शब्द से हृदय के किसी भाव का बोध हो, क्योंकि जो भाव हैं वो हृदय से ही उत्पन्न होते हैं, उनको हम स्पर्श नहीं कर सकते, उनको हम छू नहीं सकते, केवल महसूस कर सकते हैं, तो उसे हम क्या कहेंगे, भाववाचक संज्ञा कहते हैं। यहाँ पर ये बता सकते हैं आप कि ये संज्ञा अमूर्त होती है। अमूर्त का मतलब जिसे ना देखा जा सकता है ना छुआ जा सकता है, केवल और केवल इसे महसूस किया जा सकता है। इसका कोई रूप रंग और आकार नहीं है, ये केवल मन से अनुभव किया जा सकता है। जैसे दुखों की बुनियाद पर सुखों की इमारत खड़ी होती है, तो यहाँ दुख और सुख दोनों ही क्या है, भाव हैं। दूसरा, बचपन के बाद जवानी और जवानी के बाद बुढ़ापा आता है, तो बचपन, जवानी और बुढ़ापा ये क्या है, भाव हैं। जिस दिल में प्रेम भरा हो उसमें घृणा की जगह नहीं होती। प्रेम और घृणा ये दोनों ही क्या हैं, हृदय के भाव हैं। तो यहाँ को इन शब्दों में कौन सी संज्ञा होगी, भाववाचक संज्ञा यहाँ पर होगी। तो आज हमने जाना कि संज्ञा शब्द की व्युत्पत्ति कैसे हुई, उसका शाब्दिक और व्याकरणिक अर्थ क्या है, संज्ञा के तीन भेदों के बारे में जाना, जातिवाचक के जातिवाचक संज्ञा के जो दो भेद है, द्रव्यवाचक और समूहवाचक या समुदायवाचक, उसके बारे में आज हमने विस्तार से जाना। उम्मीद करती हूँ कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।